जय हिंद friends, welcome to examroad. आपका हमारे यूट्यूब चैनल examroad में स्वागत है। दोस्त, आज हम लोग त्रिभुज के तीसरे लेक्चर पे बात करेंगे, ठीक है। आपको प्रीवियस दो लेक्चर में हम आपको त्रिभुज से रिलेटेड सारी बातें बहुत बखूबी अच्छी तरीके से समझाया है, ठीक है दोस्तों। और आज हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे जो आपकी बोर्ड एग्जाम 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है दोस्त। यह एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है दोस्त। यह क्या है? एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है और 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है। जैसा कि आप लोग दोस्त देखिए, क्वेश्चन जो दिया हुआ है, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ दो ऐसे त्रिभुज हैं कि A B upon D E equal to B C upon E F equal to A C upon D F equal to four upon nine. यानी ये, ये जो भुजाओं का अनुपात दिया हुआ है दोस्त, ये जो भुजाओं का अनुपात दिया हुआ है वो कितना है? पहला नंबर तो आपस में बराबर है और सबके कितने हैं? फोर अपान नाइन है दोस्त, ठीक है। उसके बाद कह रहा है जब ये वैल्यू आपका दिया हुआ है तो कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल और त्रिभुज डी ई एफ का क्षेत्रफल का अनुपात का मान बताओ दोस्त। यही आपसे क्वेश्चन कर रहा है। इसमें आपको चार ऑप्शन दिया रख, दे रखा है, फोर अपान नाइन और बी ऑप्शन है nine upon four, C option है सिक्सटीन अपान एट्टी वन और डी ऑप्शन है एट्टी वन अपान सिक्सटीन। आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है दोस्त और कह रहा है कि आप क्या बताइए, इसकी वैल्यू बताइए, ठीक है। आइए दोस्त हम इसको क्या करते हैं, स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करते हैं और आपको समझाते हैं। मैंने जो दिया है त्रिभुज ए बी सी और डी ई एफ में, ठीक है, जो दिया वैल्यू है मैंने इसको क्या किया, यहाँ पे उतार दिया, ठीक है, इसको उतार दिया और इक्वेशन फर्स्ट बना दिया। देखो दोस्त, ये जो दिया हुआ वैल्यू है A B upon D E, ठीक है, इसको मैंने फिगर के माध्यम से कैसे समझाया है। देखो दोस्त, दो फिगर बनाया, त्रिभुज ए बी सी जो दिया हुआ है ए बी सी और त्रिभुज D E F, D E F मैंने क्या किया, अच्छे से बना लिया, ठीक है दोस्त। देखो दोस्त, इसमें जो ए बी दिया हुआ है ए बी, ठीक है, वह डी ई, वह डी ई, ठीक है, ये है ए बी क्या है, ए बी अपान डी ई है, ठीक है, मैं यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। इसका अनुपात, इन दोनों भुजाओं का अनुपात B C upon E F, B C upon E F, यानी इन दोनों भुजाओं का क्या है अनुपात आपस में क्या है, बराबर है। इन दोनों भुजाओं का अनुपात इन दोनों भुजाओं के अनुपात का क्या है, बराबर है। आप देखो A C upon D F, A C upon D F दोस्त ये भी क्या है, अपान में है, ठीक है, अनुपात में है, तो ये तीनों भुजाएं आपस में क्या हैं, बराबर हैं, ठीक है। Equal to four upon nine, equal to four upon nine, ये वैल्यू दिया हुआ है। इसको इक्वेशन जिसको मैंने एक बनाया था दोस्त, ये क्या है, जब इनके भुजाओं के अनुपात आपस में दोस्त बराबर हों, दोस्त जब इनके भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होता है दोस्त, तो इनके संगत कोण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यानी कोण बी बराबर कोण ई हो जाएगा दोस्त, ठीक है, और कोण ए बराबर कोण डी हो जाएगा दोस्त, ध्यान दीजिएगा, और कोण सी बराबर दोस्त कोण एफ हो जाएगा दोस्त। यदि भुजाओं का अनुपात, ठीक है, यदि आपस में बराबर हो तो संगत कोण भी आपस में क्या होगा दोस्त, दोनों का बराबर होगा, ठीक है दोस्त। तो उम्मीद करते हैं दोस्त आपको यह बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। देखो दोस्त, यही चीज मैंने यहाँ पे लिख के आपको समझाने की कोशिश किया है, इसको आप बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। जब दो त्रिभुजों में, जब दो त्रिभुजों में एक त्रिभुज की भुजाएं, एक त्रिभुज की जो भुजा होती है दोस्त, तीन भुजा हैं, एक त्रिभुज की भुजाएं दूसरे त्रिभुज की भुजाओं के समानुपाती, मतलब दो दूसरे त्रिभुज के क्या है, भुजा के समानुपाती यानी समान अनुपात में हो, जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है। यदि एक त्रिभुज का जो भुजा है वो दूसरे त्रिभुज के भुजा के समान अनुपात में हो दोस्त, ठीक है, जो बराबर बराबर अनुपात में है कि नहीं है, है ना, तो जो बराबर अनुपात में है दोस्त क्या है, अर्थात एक ही अनुपात में हो, यानी एक ही अनुपात में हो, यानी फोर अपान नाइन के अनुपात में हो, तो दोस्त इनके संगत कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। जैसा कि मैंने आपको अभी अभी समझाया कि जब इनकी भुजाओं का अनुपात बराबर होगा दोस्त, ठीक है, जब इनके भुजाओं का अनुपात बराबर होगा तो इनके संगत कोण भी आपस में क्या होंगे दोस्त, बराबर होंगे। तब ये दोनों त्रिभुज क्या होंगे दोस्त, ये दोनों त्रिभुज समरूप होंगे। क्या होंगे, समरूप होंगे। तो मैंने लिख दिया है, इसीलिए त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ, ठीक है दोस्त। जब इनके भुजाओं का अनुपात आपस में क्या हो, समान अनुपात में हो, और इनके संगत कोण क्या हो दोस्त, बराबर हो, तो दोस्त क्या होता है, दोनों त्रिभुज आपस में क्या होते हैं, समरूप होते हैं, ठीक है दोस्त। तो उम्मीद करते हैं दोस्त आपको यह बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्त आइए हम लोग इसके आगे देखते हैं, ठीक है दोस्त। नोट, दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात, ध्यान दीजिएगा दोस्त, जब त्रिभुज क्या हो, समरूप हो, ठीक है, जब दो त्रिभुज क्या हो, समरूप हो, तब की बात कर रहा है। दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात उसकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। जैसे कि आप दोस्त देखिए, जब दो त्रिभुज दिए हुए हों, ठीक है, जब ये दो त्रिभुज दिए हुए हों, इनका क्या हो, क्षेत्रफल, क्षेत्रफलों का क्या है, अनुपात, ठीक है, क्षेत्रफलों का अनुपात, ठीक है, इनके जो संगत भुजा है यानी A B upon D E, B C upon E F और A D C upon D F, जो संगत भुजाएं हैं उनका अनुपात दोस्त, ठीक है, उनके अनुपात का स्क्वायर वर्ग, ठीक है, उनके अनुपात का वर्ग उनके दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफलों के अनुपात के क्या होता है, बराबर होता है। दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफलों के अनुपात के क्या होता है, बराबर होता है, जैसा कि मैंने यहाँ पे लिख के आपको बता दिया है। ठीक है दोस्त, आपका नोट में दिया हुआ है। ठीक है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, आपको मैंने पिछले वीडियो में मैंने इसको बताया है, video number second, video number first, दोनों मैंने आपको अच्छे से समझाया है। प्लीज़ जाके वहाँ से ज़रूर उसको वॉच कर लीजिएगा, नहीं तो ये आपका मन में हमेशा किरकिरापन हमेशा बना रह जाएगा कि ये क्या हुआ। वहाँ पे मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया दोस्त, प्लीज़ जाके वहाँ पे देख लीजिएगा। आइए दोस्त, अब देखो, अब जब ये वैल्यू क्या है, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल अपान त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल, इन दोनों का जब अनुपात हम लोग निकालेंगे तो जो इनके संगत भुजा हैं, ठीक है, जो इनके क्या हैं, संगत भुजाएं हैं, इनके अनुपात का किसी एक के, किसी एक संगत, किसी एक भुजा के क्या है, अनुपात का हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर कर लेंगे। ठीक है, उनका स्क्वायर कर लेंगे। तो हमने क्या किया, A B upon D E की जगह क्या लिखा, फोर अपान नाइन, ठीक है, फोर अपान नाइन लिख दिया। अब देखो दोस्त, अब ए बी का भी स्क्वायर है तो ए बी क्या है, फोर का भी स्क्वायर कर दिया, डी ई का भी स्क्वायर है तो डी ई का स्क्वायर कर दिया। यहाँ पे स्क्वायर क्यों है दोस्त, क्योंकि यहाँ पे क्या क्या है, संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। इनका जो क्षेत्रफल है वो संगत भुजाओं के क्या है, वर्गों के बराबर होता है, इसलिए मैंने वर्ग किया है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो इसलिए क्या होगा, इनके वैल्यू जो दिए हुए थे A B upon D E के फोर अपान नाइन, इनका भी क्या होगा, स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा और नाइन का स्क्वायर क्या होगा, एट्टी वन हो जाएगा। समीकरण एक से क्या करते हैं, समीकरण एक से मैंने इसको क्या किया, सिक्सटीन अपान एट्टी वन मैंने निकाल लिया। अतः त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल अपान त्रिभुज डी डी ई एफ का क्षेत्रफल बराबर सिक्सटीन अपान एट्टी वन, आपका क्या हुआ, आंसर आ गया। तो देखिए दोस्त, आपका ऑप्शन कौन सा सही हुआ, आपका ऑप्शन सही हुआ कौन सा दोस्त, सी नंबर। आपका कौन सा ऑप्शन सही हुआ, सी नंबर, सिक्सटीन अपान एट्टी वन। ठीक है दोस्त, आपका एक क्वेश्चन यहाँ पे यही था। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बना के दिखाया था। ठीक है दोस्त, आशा करते हैं दोस्त आपको पहला क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए दोस्तों, देखो दोस्त क्वेश्चन नंबर फोर, यह दिया है कि B C upon Q R equal to one upon three के साथ त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर, ठीक है, यहाँ पे बोल रखा है, तब area P Q R upon area B C A बराबर होगा, आपसे पूछ रहा है। ठीक है दोस्त, इसमें ऑप्शन दिया है पहला नाइन, दूसरा दिया है तीन, तीसरा वन अपान थ्री और चौथा वन अपान नाइन। ये आपके पास ऑप्शन चार्ट दिए हुए हैं, आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है दोस्त और बताना है कि आपको कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है दोस्त, आइए हम लोग क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। जैसा कि दिया है त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, ठीक है दोस्त, ये दिया हुआ है। उसके बाद B C upon Q R equal to one upon three ये भी दिया हुआ है। देखो दोस्त, जब त्रिभुज समरूप होता है, ए बी सी और पी क्यू आर जब समरूप हैं तो इनके संगत, इस दोनों त्रिभुज के संगत कोण भी आपस में बराबर होंगे और क्या है, संगत भुजाएं भी क्या होंगी, बराबर होंगी। ठीक है दोस्त, तो इनके संगत कोण भी बराबर होंगे, संगत भुजाएं भी बराबर होंगी। यानी B C upon Q R one upon three दिया हुआ है तो क्या होगा दोस्त, यह क्या होगा वन अपान थ्री, सभी का क्या होगा, तीनों भुजाओं का जो संगत तीनों भुजाएं हैं उनका अनुपात भी क्या होगा, वन अपान थ्री होगा, सबका यही होगा। ठीक है दोस्त, आइए नोट में जैसा कि मैंने लिख के रखा है, जब दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उसकी संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। ठीक है दोस्त, मैंने अभी अभी इसके पहले वाले क्वेश्चन में आपको यह नोट में करके बताया था। ठीक है दोस्त, यदि जब ये कंडीशन होता है तब क्षेत्रफल निकालने के लिए, देखो दोस्त, area P Q R upon area B C A, ठीक है, बराबर क्या होगा, जो संगत भुजाएं हैं उनके क्या है अनुपात का स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, मैंने आपको पहले भी अभी क्वेश्चन में बताया था, तो मैंने क्या किया, स्क्वायर कर दिया। ठीक है, देखो दोस्त, जैसा कि यहाँ पे B C upon Q R दिया हुआ है वन अपान थ्री, यहाँ Q R upon B C लिख दिया गया, यानी उल्टा लिख दिया गया, पलट दिया गया। देखो दोस्त, पी क्यू आर जब ऊपर है तो पी क्यू आर क्या होगा, ऊपर ही होगा। जब बी सी ए नीचे है तो क्या होगा, बी सी भी नीचे होगा। इसका है ना, त्रिभुज बी सी ए का बी सी है, और पी क्यू आर जो है उसका क्या है, क्यू आर है। ठीक है दोस्त, अब देखो क्यू आर का वैल्यू थ्री है, क्यू आर का वैल्यू थ्री है, अपान में बी सी के वैल्यू एक है, एक लिख दिया, का स्क्वायर कर दिया, दोनों का स्क्वायर है तो मैंने स्क्वायर कर दिया। ठीक है दोस्त, अब देखो, अब मैंने इसको दोनों को साथ में कर दिया स्क्वायर। ठीक है, ब्रैकेट हटाएंगे तो थ्री पर भी लगेगा, टू वन पे भी लगेगा। अब देखो थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, वन का स्क्वायर क्या होगा दोस्त, वन ही होगा, नाइन का अपान वन यानी नाइन ही आएगा। ठीक है दोस्त, अब देखो दोस्त, आपका आंसर आ गया नाइन। ठीक है, यही तो पूछा था area P Q R upon area B C A. ठीक है, यही तो आपसे क्वेश्चन पूछा था, देख रहे हैं, तो आपका आंसर कितना है नाइन, तो आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, आपका ऑप्शन सही होगा ए। ठीक है, आपका आंसर ए सही हो जाएगा। ठीक है दोस्त, तो उम्मीद करते हैं दोस्त आपको यह क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्त आइए हम लोग क्या करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो दोस्त, क्वेश्चन नंबर फाइव, मान लीजिए त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज डीईएफ है, ठीक है, और इसके क्षेत्रफल क्रमशः 64 सेंटीमीटर स्क्वायर और 121 सेंटीमीटर स्क्वायर हैं। यदि ईएफ बराबर 15.4 सेंटीमीटर हो तो बीसी ज्ञात कीजिए, ठीक है। आपको बीसी की वैल्यू बताना है, ठीक है दोस्त। आइए दोस्तों हम इसको क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। पहले हम लोग क्या करेंगे, दिया हुआ मान पहले लिखेंगे, ठीक है। दिया है, क्या क्या दिया हुआ है दोस्त, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, 64। तो मैंने क्या किया, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल लिख दिया 64 सेंटीमीटर, क्योंकि इसमें वैल्यू क्रमशः दिया हुआ था ना दोनों त्रिभुज का, 64 और 121, ठीक है। तो मैंने त्रिभुज एबीसी का लिख लिया 64 और त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल कितना है, 121 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है दोस्त, मैंने लिख लिया। अब देखो दोस्त, एक वैल्यू और दिया हुआ है ई एफ, ई एफ का मान कितना दिया हुआ है, 15.4 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है दोस्त, मैंने लिख लिया। अब पूछ क्या रहा है, बीसी। देखो दोस्त बीसी, बीसी के वैल्यू पूछ रहा है। अब देखो दोनों त्रिभुज मैंने ए बी सी बना दिया और डी ई एफ, ये दोनों आपस में क्या हैं, समरूप हैं। जब दोस्त दोनों त्रिभुज समरूप होंगे तो क्या होंगे, इनकी जो संगत भुजाएं हैं दोस्त, उनका अनुपात आपस में क्या होगा दोस्त, बराबर होगा, ठीक है। उनका अनुपात आपस में क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। जब उनका, उनके भुजाओं का अनुपात जो है वो आपस में बराबर होगा दोस्त, तो संगत कोण भी क्या होंगे दोस्त, बराबर होंगे। तो संगत कोण भी आपस में क्या होंगे दोस्त, बराबर होंगे, ठीक है। यानी कोण बी बराबर कोण ए ई, कोण ए बराबर कोण डी और कोण सी बराबर दोस्त किसके होगा, कोण एफ के होगा, ठीक है। आशा करते हैं दोस्त आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्त। अब देखो दोस्त, इसमें ई एफ का मान दिया हुआ है, ई एफ का मान दिया हुआ है 15.4। अब पूछ रहा है बी सी का, पूछ किसका रहा है, बी सी ज्ञात कीजिए दोस्त। त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है कि नहीं बात होता है, आपको मैंने नोट में पहले दोनों क्वेश्चन में बता दिया है, ठीक है। जाके आप लोग जरूर उसको देख लीजिएगा, भूल रहे हो तो, ठीक है। अब देखो दोस्त, अब देखो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल अपान त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल, ठीक है, इन दोनों का अनुपात बीसी स्क्वायर अपान ईएफ के बराबर होगा, यानी इन भु, ये भुजा अपान ये भुजा के स्क्वायर के बराबर होगा, ठीक है दोस्त। मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बहुत अच्छे से समझाया है, ठीक है दोस्त। अब देखो दोस्त, मैंने लिख लिया। अब देखो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल कितना है दोस्त, 64 है, मैंने लिख लिया। त्रिभुज डीईएफ का क्षेत्रफल कितना है, 121 है, लिख लिया, इक्वल टू बीसी स्क्वायर, ठीक है, यही ज्ञात करना है, अपान 15.4 का स्क्वायर, ठीक है दोस्त, मैंने ये भी लिख लिया, ठीक है। अब देखो दोस्त, इसको हमको क्या करना है, सॉल्व करना है। अब देखो इधर, अब मैंने क्या किया, 64 को मैंने लिख दिया 8 का स्क्वायर और 121 को लिख दिया 11 का स्क्वायर।
सिक्स एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, इलेवन का स्क्वायर वन हंड्रेड ट्वेंटी वन होता है, ठीक है दोस्त, बराबर वही हो जाएगा। तो मैंने क्या किया, स्क्वायर के रूप में लिख दिया, इक्वल टू जो इधर वैल्यू लिखा हुआ था मैंने सेम टू सेम कॉपी कर दिया, ठीक है दोस्त। अब देखो एट अपान इलेवन, अब देखो ऊपर भी स्क्वायर है नीचे भी स्क्वायर है, तो मैंने क्या किया, दोनों को साथ में लेकर स्क्वायर एक बार कर दिया। ब्रैकेट टूटेगा तो इसके ऊपर भी लगेगा, इसके ऊपर भी लगेगा, ठीक है दोस्त। तो मैंने मतलब तो वही है, मैंने एक पे कर दिया, ठीक है, पूरा ब्रैकेट लगा के एक ही पे कर दिया। देखो इक्वल टू जो वैल्यू दिया हुआ है इसको भी मैंने क्या किया, स्क्वायर ऊपर भी है नीचे भी है, तो मैंने क्या किया, एक में ही करके स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब क्या है दोस्त, देखो अब दोनों में क्या है, स्क्वायर लगा हुआ है, तो हम स्क्वायर से स्क्वायर क्या करेंगे, कट कर देंगे, ठीक है। तो आपका जो बेस क्या होगा, इक्वल होगा, तो eight upon eleven equal to B C upon fifteen point four, ठीक है, ये आपस में क्या है, बराबर है। आप देखो दोस्त, कहानी बस यहीं पे यही करना है कि तिर्यक मल्टीप्लाई कर देना है, हो गया, ठीक है दोस्त। अब आइए तिर्यक मल्टीप्लाई करिए दोस्त। अब देखो तिर्यक मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, जब 15.4 का 8 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 इंटू फिफ्टीन पॉइंट फोर हो जाएगा, इक्वल टू इलेवन का क्या होगा, इलेवन इंटू बी सी हो जाएगा, ठीक है दोस्त। अब देखो इलेवन इंटू बी सी को मैंने इधर उठा के लाया, और इसको मैंने क्या किया, इधर लेकर चलाया, ठीक है, राइट हैंड साइड में। अब देखो बी सी को मैंने बी सी लिखा, इलेवन जब दोस्त इधर आएगा, इधर मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो क्या होगा, डिवाइड में चला जाएगा। इन दोनों का मल्टीप्लाई किया तो one hundred twenty three point four हो गया, अपान का इलेवन है मैंने ला के रख दिया। अब देखो दोस्त, दोस्त अब यहाँ पे समझने वाली बात है, मैंने इससे काटा इसको, अब देखो इलेवन का ट्वेल्व को काटेंगे दोस्त एक बार जाएगा, तो मैंने एक यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, एक मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे एक बचा हुआ है, यह कितना हो गया, थर्टीन हो गया, एक बचा हुआ था थर्टीन हो गया। फिर इलेवन का डिवाइड करेंगे तो एक बार जाएगा दोस्त, तो मैंने एक लिख दिया। अब कितना बचा दोस्त, इलेवन जब थर्टीन में से घटाएंगे तो कितना, दो बचेगा। अब देखो दोस्त दो दो, अब दो टू पॉइंट टू हो गया, अब दशमलव मैंने लगा दिया तो ये टू टू हो गया, टू टू मतलब कि ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू में इलेवन को डिवाइड करेंगे तो दो बार हो गया, दो बार कट गया। दोस्त बी सी की वैल्यू क्या आई, इलेवन पॉइंट टू सेमी। दोस्त ये सेमी में क्यों आई, क्योंकि ये क्या है, भुजा है, ठीक है, यानी साइड है, ठीक है। तो साइड की जो आपका जो भी साइड होता है उसका मान क्या होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर में होता है, ठीक है। तो क्या हुआ, आपका सेंटीमीटर स्क्वायर में आ गया आंसर। आशा करते हैं दोस्त आपको यह भी क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्त आपको pdf के लिए telegram join करना पड़ेगा, इसका pdf आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, आप लोग वहां पे जाके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। आपको उम्मीद है कि बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा क्वेश्चन दोस्तों। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा दोस्त, ठीक है। मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्त जय हिंद जय भारत।